नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका फ्यूचर इंसाइट्स पर आज हम एक बहुत ही रोमांचक और चुनोती पूर्ण विशय पर चर्चा करेंगे टेरे फार्मिंग यह प्रक्रिया है जिसके तहत हम अन्य ग्रहों को इस तरह बदलने की कोशिश करते हैं कि वे प्रित्वी के समान जीवन के लिए अनुकूल हो सकें आईए जानें कि टेरे फार्मिंग क्या है, इसके लाब और चुनोतियां और यह कैसे भविश्य में हमारे जीवन को प्रभावित कर सकता है टेरे फार्मिंग एक वैज्ञानिक और तक्नीकी प्रक्रिया है और अन्य स्थितियों को इस तरह से बदलना है कि जीवन की संभावनाएं बढ़ जाएं हमारा उद्देश्य अन्य ग्रहों पर जीवन के लिए परिस्थितियां बनाना है ताकि भविश्य में यदि प्रित्वी पर कोई संकट आए तो हमारे पास एक दूसरा घर हो इसके अलावा टेरे फार्मिंग हमें ब्रम्हांड में जीवन के संभावनाओं को समझने और खोजने में भी मदद कर सकता है प्रित्वी की तरह किसी अन्य ग्रह का वातावरन बनाना एक बड़ी चुनौती है मंगल ग्रह का वातावरन बहुत पतला है और इसमें मुख्य रूप से कार्बन डायोन अकसाइड है इसे बदलने के लिए हमें वायू मंडल को गाढ़ा करना होगा जिसमें काफी समय और संसाधन लग सकते हैं ग्रह की जलवायू को नियंत्रण में रखना भी एक बड़ी चुनौती है हमें यह सुनिश्चित करना होगा कि तापमान स्थिर रहे और जीवन के लिए अनुकूल हो अत्यधिक तापमान व्रिध्धी या कमी जीवन के लिए समस्याएं पैदा कर सकती है टेरे फार्मिंग के लिए आवश्यक संसाधन जैसे की पानी, आवश्यक खनिज और उर्जा स्रोध ग्रह पर उपलब्ध होने चाहिए या हमें उन्हें लाना होगा ग्रह की सतह पर इन संसाधनों को इकठा करना एक बड़ी चुनौती हो सकती है टेरे फार्मिंग के संभावित तरीके मंगल ग्रह के वातावरण को गाढ़ा करने के लिए ग्रीन हाउस गैसों का निर्मान किया जा सकता है यह प्रक्रिया ग्रह के तापमान को बढ़ा सकती है और इसे जीवन के लिए अनुकूल बना सकती है वायू मंडलिय प्रक्रियाओं को नियंत्रित करने के लिए हमें विशेश तक्नीकें विकसित करनी होंगी उदाहरण के लिए कृत्रिम पत्तियां जो कार्बन डायोन अकसाइड को आउकसीजन में बदल सकती है जीवाडूओं और अन्य सूक्ष्म जीवों का उपयोग करके हम ग्रह की मिट्टी और वातावरण को जीवन के लिए अनुकूल बना सकते हैं ये सूक्ष्म जीव वातावरण को बदल सकते हैं और ग्रह की सतह पर जीवन के लिए आवश्यक तत्व उत्पन कर सकते हैं भविश्य की संभावनाएं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृप्या लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें अपनी राय और सवाल कमेंट में लिखें और ऐसे ही दिल्चस्प विश्यों के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें धन्यवाद और मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद और मिलते हैं